समय का मोल समझने वाले अनमोल बन गए और जिसने समय की बरबादी की वो बरबाद हो गए जो व्यक्ति समय पर अपने काम को करता है वो सफल जरूर होता है लेकिन ऐसे कितने लोग होंगे जो ऐसा करते होंगे साथ गिने चुने दो-चार लोग ही क्योंकि पता सभी को है आपको भी मुझे भी और बाकी लोगों को भी कि समय को बरबाद नहीं करना चाहिए समय बहुत कीमती है एक बार यदि समय बीट गया तो दुबारा वापस नहीं आता लेकिन ये सब जानने के बाद भी लोग अपनी पुरानी आदत को नहीं सुधाते बहुत ही बुरी आदत पाल रखिये लोगों ने अपने कामों को लास्ट मोमेंट पर ही करते हैं एक स्टूडेंड का ही एक्जामपल लेलो साल भर ढंकी पढ़ाई नहीं करेंगे जबकि उन्हें पता है कि उनका एक्जाम कब होगा लेकिन परहेंगे एक्जाम से एक दिन पहले ही और रोहेंगे टेंसल लेंगे दुआ करेंगे कि कैसे भी एक्जाम में बस पास हो जाएं सभी स्टुडेंट्स ऐसे नहीं है आपको पता है कि आपका काम क्या है तो उसे समय रहते कर दिया करो हम सभी को ये सीखना होगा कि हम एक भी सेकंड बरबाद न करें समय का बहुत महत्व है एक इनसान को सफल बनाने में ये जो लोग कहते हैं न कि जीवन में आगे बरना है काम्याब होना है अगर ये समय की बरबादी करेंगे तो कभी काम्याब नहीं हो सकते स्रिप महनत करने से काम्याबी नहीं मिलती डिसिप्लीन भी होना चाहिए आपके अंदर समय किसी के लिए नहीं रुकता इसलिए आप भी काम करने से खुद को रोको मत बीता हुआ समय कभी लौट कर नहीं आता इसलिए एक एक सकेंड के महत्वों को समझो और अच्छे से यूज करो तो ये थी कुछ बाते जो मैं आपके साथ सेयर करना चाहता था अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रू किजेगा धन्यवाद